Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी के stray vacancy round का रिजल्ट अभी दो दिन और डिले हो चुका है, यानी ये थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी टू को डिक्लेयर होना था, मगर एमसीसी के mop up राउंड की ज्वाइनिंग दो दिन और एक्सटेंड होने के कारण अभी ये second अप्रैल ट्वेंटी टू को अनाउंस होने की संभावना है। mop up राउंड की ज्वाइनिंग थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू को शाम पाँच बजे तक एक्सटेंड हो चुकी है। जब स्ट्रे वैकेंसी जो stray vacancy round है उसका रिजल्ट second अप्रैल ट्वेंटी टू को आएगा, तो इसकी ज्वाइनिंग डेट भी थर्ड मार्च से लेके सेवन मार्च ट्वेंटी टू तक हो जाएगी। अभी government इंस्टीट्यूट के लिए तो stray vacancy round एमसीसी द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा, मगर डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए कंसर्न्ड डीम्ड यूनिवर्सिटी द्वारा ये कंडक्ट करवाया जाएगा। तो जो कैंडिडेट डीम्ड यूनिवर्सिटी में admission लेना चाहते हैं वो एक बार फर्स्ट अप्रैल 22 को एमसीसी की वेबसाइट पर seat मैट्रिक्स चेक कर लें। जिस डीम्ड में ज्यादा वैकेंसी है और आप admission लेना चाहते हैं उसमें stray vacancy round के लिए वहां पर पहुंच जाएं, क्योंकि यह एक लिमिटेड टाइम शेड्यूल रहेगा। government इंस्टीट्यूट का stray vacancy round mop up के बाद वैकेंट रही सीटों पर कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसके लिए mop up राउंड की चॉइसेज ही कंसीडर की जाएंगी। फर्स्ट अप्रैल 22 को stray vacancy round के लिए seat मैट्रिक्स पब्लिश हो जाएगा। अभी स्टेट के mop up राउंड भी साथ साथ कंडक्ट हो रहे हैं, तो अभी आपके पास लिमिटेड ऑप्शन ही बचे हैं। आपको जहां पर भी seat मिलती है उसको ऑक्यूपाई करना ही बेहतर ऑप्शन रहेगा। Karnataka स्टेट में stray vacancy round के लिए 29 से 31 मार्च 22 तक registration ओपन किया गया है। अभी mop up राउंड की ऑफलाइन counseling चल रही है। इसमें private कोटा की जो fees है नौ लाख चौरानवे हजार चार सौ छह रुपए, और जो इसमें हाई fees की कॉलेज हैं, पांच कॉलेज हैं, वो हाई fees की कॉलेज वालों की इसमें mop up राउंड में सीटें वैकेंट रहने की संभावना तो नहीं है, मगर अदर कोटा की seat जरूर वैकेंट रहेंगी। इसमें इसमें जो एनआरआई की सीटें थी वो अदर कोटा में कन्वर्ट हो चुकी हैं, इसलिए अदर कोटा की 800 से भी ज्यादा सीटें अभी भी वैकेंट रही हैं। तो ये पॉसिबिलिटी लग रही है कि ये जो अदर कोटा की seat हैं इन्हीं के लिए stray vacancy round में ये ही अवेलेबल रहेंगी। private कोटा की seat अवेलेबल रहने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है, अगर रहेंगी तो बहुत कम, एक दो सीटें ही वैकेंट रहेंगी, क्योंकि mop up राउंड में तुरंत ही seat अलॉट कर दी जाती है, डॉक्यूमेंट्स ले लिए जाते हैं, fees डिपॉजिट हो जाती है, सारा सब कुछ प्रोसेस वहीं हो जाता है। इसलिए mop up राउंड में private कोटा की सीटें वैकेंट रहने की पॉसिबिलिटी नहीं रहती है। तो इन अदर कोटा की seat की जो fees है वो बहुत ज़्यादा है। ये एनआरआई कोटा की fees ही इसमें अदर कोटा की fees है, लेकिन इसमें कॉलेज नेगोशिएट करके इसमें admission लेता है। तो जिस कॉलेज में आप admission लेना चाहते हैं एक बार उसकी admission अथॉरिटी से आप बात कर लें, वहाँ आपको प्रेजेंट होना पड़ेगा। आप एक बार उनसे बात कर लें, fees का अगर नेगोशिएशन होता है तो आप fees का कर लें, उसमें कितनी fees आप दे सकते हैं, कॉलेज कितनी डिमांड कर रही है। तो इस प्रकार से आप stray vacancy round में admission ले सकते हैं। ये कॉलेज के थ्रू ही admission होगा। इसमें जो केईए द्वारा admission करवाया जाता है वो mop up राउंड तक ही admission करवाया जाता है। stray vacancy round के लिए इंस्टीट्यूट खुद इसमें admission करता है। तो आप एक बार कॉलेज की अथॉरिटी, जो admission अथॉरिटी है, उससे एक बार बात कर लें आप जिस कॉलेज के stray vacancy round में admission लेना चाहते हैं तो। लेकिन आपको जो stray vacancy round के लिए registration करना होगा वो केईए की वेबसाइट पर ही करना होगा। फिर केईए ये लिस्ट पब्लिश करेगा और उसी लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको stray vacancy round में admission मिलेगा। तो ये जानकारी थी counseling के बारे में। जो भी अपडेट और मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।